Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं राज और आप देख रहे हैं fashion maker YouTube channel. So guys, बहुत टाइम के बाद मैं इस चैनल पे Q&A video बना रहा हूं और अभी कुछ टाइम पहले मैंने Instagram पे और YouTube पे पोस्ट डाला था जहां पे मैं आप लोगों से पूछा था कि मुझे Q&A video के लिए क्वेश्चन चाहिए। अगर आपके मन में कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। सो उसी कमेंट में से मैंने ऐसे बहुत सारे कमेंट्स जो है पिक किया है जिसका आंसर मैं इस वीडियो पे करने वाला हूँ। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना ताकि मेरा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि इस टाइम पे मेरा जो नोटिफिकेशन है बहुत लोगों के पास नहीं आ रहा है। सो अगर आपके पास आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और अभी कुछ टाइम से मैं अमेज़न से बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो है ऑर्डर कर रहा हूँ जिसका रिव्यू मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। सो मुझे अभी ग्रूमिंग के लिए कुछ प्रोडक्ट्स चाहिए था जिसका मैं रिसर्च कर रहा था कि मुझे क्या ऑर्डर करना चाहिए। तो बहुत सारे रिसर्च के बाद मुझे बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो मिला है जो मैंने ऑर्डर किया था और अभी मैं अपने ऊपर ये सारे चीज़ जो है यूज़ करने वाला हूँ। सो मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता देता हूँ कि मैंने क्या लिया है और आप भी यूज़ कर सकते हो। मैं ज़्यादा तो नहीं करूँगा, थोड़ा ही करूँगा। तो मेरे लिए ये फ़र्स्ट टाइम है, मैं फ़र्स्ट टाइम ये सारे प्रोडक्ट्स यूज़ करने वाला हूँ। और ऐसे ही नहीं, मैंने बहुत सारे रिसर्च के बाद मुझे क्या लेना चाहिए ऐसे बहुत सारे और भी वीडियोस देखा है यूट्यूब पे जो बड़े बड़े क्रिएटर यूज़ कर रहे, तो मैंने उन लोगों को देख के ये सारे चीज़ जो ऑर्डर किया है। सो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ पे मैंने क्या क्या लिया है। तो ये पैकेट मेरे पास पहले आया था, मैंने ओपन करके 2-3 दिन से यूज़ भी कर रहा हूँ। यहाँ पे ये जो प्रोडक्ट है ये है वाव की तरफ से आता है और ये है स्किन टोनर जिसमें है विटामिन सी जो कि हमारे स्किन के लिए अच्छा होता है। और यहाँ पे वाव की तरफ से और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स आता है जिसका मैंने पूरा एक कॉम्बो मंगाया था। ये भी वाव की तरफ से आता है और इसमें भी विटामिन सी है और ये एक फेस वॉश है। और ये जो फेस वॉश है इसमें बिल्कुल भी केमिकल नहीं है, एकदम ऑर्गेनिक चीज़ों से बना हुआ है। और ये वाव की तरफ से कुछ भी प्रोडक्ट्स आता है तो ऑर्गेनिक रहता है, उसमें केमिकल फ्री रहता है। और ये सारे प्रोडक्ट्स जो है कोई भी स्किन के लिए सूटेबल होता है कि कोई भी यूज़ कर सकते हैं इसको। सो यहाँ पे एक फेस वॉश है और ये एक स्किन टोनर है और यहाँ पे एक फेस क्रीम है। तो ये भी वाव की तरफ से आता है। ये सारे जो प्रोडक्ट्स है ये मैंने वाव की तरफ से मंगाया था क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे रिसर्च किया है कि वाव के प्रोडक्ट्स जो है बहुत अच्छा होता है, इसमें केमिकल नहीं होता है और ये हर स्किन टोन के लिए सूटेबल होता है। ये वाव का जो भी प्रोडक्ट है ये सब मेड इन इंडिया है और ये बिल्कुल भी केमिकल फ्री है और ये हर स्किन टोन के लिए सूटेबल है, इसलिए मैंने ये सारे प्रोडक्ट्स जो है मैंने यूज़ किया है। और यहाँ पे दूसरा जो ब्रांड है जो मैंने रिसर्च करके पाया है वो है मामा अर्थ। तो इसका मामा अर्थ का भी प्रोडक्ट जो है बिल्कुल ऑर्गेनिक होता है, एकदम केमिकल फ्री होता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ सॉप मंगाया है। यहाँ पे ये बॉक्स में 5 पीस आता है और ये पांचों पीस जो है अलग अलग फ्लेवर में आता है। तो यहाँ पे मैंगो, स्ट्रॉबेरी, एप्पल, ऑरेंज और ब्लूबेरीज, ये सारे फ्लेवर में ये आता है। तो इसका भी प्रोडक्ट जो है बहुत अच्छा होता है, केमिकल फ्री होता है और हर स्किन के लिए सूटेबल होता है। तो मैंने यहाँ पे ये सारे प्रोडक्ट्स जो है अभी यूज़ करने वाला हूँ और इसके साथ एक टूथपेस्ट भी आया है। और ये सारे प्रोडक्ट्स जो भी मैंने आप लोगों को अभी बताया है ये मैं अभी यूज़ करने वाला हूँ। और अगर आप में से किसी को परचेस करना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाके परचेस कर सकते हो। और अभी अमेज़न पे 26 और 28 को ये सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा, सो आप ज़रूर चेक कर सकते हो। तो चलिए Q&A video को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे ये जो कमेंट इन्होंने किया है ये मैंने इंस्टाग्राम से उठाया है। सो यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि सर लॉन्ग प्रिंचेस कटिंग करो। सो लॉन्ग प्रिंचेस का भी कटिंग बहुत जल्दी इस चैनल पे आने वाला है, तो इस चैनल पे बने रहना। और ये जो क्वेश्चन है ये भी मैंने इंस्टाग्राम से पिक किया है। ये पूछते हैं कि क्या नेट पर फ्यूजिंग यूज़ हो सकता है। तो इसका जो आंसर है ये मैंने पहले भी दिया था, आपने नहीं देखा होगा। तो यहाँ पे इस सिचुएशन में आपको क्या करना रहेगा, यहाँ पे आपका अगर नेट का फैब्रिक हो या फिर ट्रांसपेरेंट फैब्रिक हो और आपको वो पीसेस बनाना है फ्यूज़ करके, तो यहाँ पे आपको एक लाइनिंग लेना है, वहाँ पे वो लाइनिंग पे आपको फ्यूज़ करना है, फिर आपका जो मेन फैब्रिक है उस पर अटैच करना रहेगा। और इस तरीके से आप नेट वाले पीस पे आप बना सकते हो। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट नेट पे फ्यूज़ नहीं कर सकते हो। I hope आपको आंसर मिल गया होगा। और ये जो क्वेश्चन है ये भी मैंने इंस्टाग्राम से उठाया है। इनका कहना ये है कि hoop skirt, तो hoop skirt आप में से शायद बहुत सारे लोगों को नहीं पता रहेगा, तो इनका पूछना ये है कि hoop skirt कैसे बनाते हैं। hoop skirt के लिए अभी तक यूट्यूब पे कोई भी वीडियो नहीं है। I hope मैं आप लोगों को बहुत जल्दी hoop skirt का भी ट्यूटोरियल इस चैनल पे लेके आऊँगा। तो अभी आपको hoop skirt अगर चाहिए तो मैं आपको बहुत ही कम रेट में आपको रेडी दिला सकता हूँ, जो रेडीमेड आता है। तो ये आपको अमेज़न पे भी मिल जाएगा, लेकिन मेरे पास और भी ऐसे कॉन्टैक्ट है जिसके थ्रू मैं आप लोगों को दे सकता हूँ। अगर आप में से किसी को hoop skirt चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप में से हो सकता है बहुत सारे लोगों को hoop skirt के बारे में नहीं पता रहेगा, तो hoop skirt का अगर कुछ पिक मिलेगा तो मैं आपको यहाँ पर शो कर दूँगा। और यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये मैंने अपने यूट्यूब चैनल से उठाया है। यहाँ पे ये पूछते हैं राज सर कॉटन फैब्रिक में बन सकता है। ये यहाँ पे एक ब्लाउज़ का कटिंग मैंने बताया था, उस वीडियो पे इन्होंने कमेंट किया है। तो यहाँ पे जी ज़रूर बना सकते हो आप, कॉटन फैब्रिक में भी आप बना सकते हो। इस पीस को आप कॉटन फैब्रिक में भी बना सकते हो। और ये जो क्वेश्चन है इन्होंने स्पेलिंग मिस्टेक किया है, इनका जो कहना है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये शायद umbrella gown की कटिंग बताइए ऐसा पूछ रहे हैं, ये umbrella gown. और यहाँ पे दो कमेंट है इनका, जब umbrella gown की कटिंग करते हैं तो स्टिचिंग के बाद नीचे का घेरा ऊंचा नीचा हो जाता है, क्यों, प्लीज़ रिप्ले। तो umbrella gown जो होता है, जो umbrella gown हम कटिंग करते हैं वो बनने के बाद, हेमिंग करने के बाद बहुत सारे लोगों को ऊपर नीचे हो जाता है, जो कि रेडीमेड में तो चल जाता है, किसी को पता नहीं चलता है। लेकिन अगर आप डिज़ाइनर गाउन बनाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। सो उसके लिए एक टेक्निक होता है, जो हम रेडी करने के बाद गाउन को वहाँ पे हम उसको कटिंग करके फिर उसको मतलब हैंगर पे लटका के या फिर डमी पे पहना के हम उसको कटिंग करते हैं, तब जाके उसका जो लेंथ है वो बराबर होता है, जो कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता रहता है। तो आप हैंगर पे लगा के उसका जो लेंथ है वो कटिंग कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास डमी वगैरह है तो आप डमी पे पहना के भी उसका लेंथ जो है कटिंग कर सकते हो, तभी आपका जो लेंथ है वो एक जैसा होगा। अगर आप ऐसे ही जिस तरीके से अम्ब्रेला कट कटिंग करते हो उस तरीके से अगर आप कटिंग कर लेते हो लेंथ और उसके बाद अगर उसी को हेमिंग कर देते हो तो आपका जो लेंथ है वो बनने के बाद ऊपर नीचे हो जाएगा, ये हो ही जाएगा, कुछ नहीं कर सकते उसमें। आपको एक बार लास्ट में कटिंग करके फिर हेमिंग करना है, जैसे मैंने आपको अभी बताया है। और यहाँ पे ये जो कमेंट है ये आपके सामने आप देख सकते हो, आपका काम बहुत ही पसंद आया मुझे, so thank you so much. सच में आप इंडिया के एक लौते FD हो जो वेस्टर्न डिज़ाइन इतने आसानी से समझाते हो, so thank you so much आपको। और यहाँ पे इनका दूसरा भी एक कमेंट है कि आप कौन सा मशीन यूज़ करते हो, तो इसका भी मैंने आंसर पहले वाले वीडियो पे बताया है। मेरे पास दो मशीन है, एक जूकी का एक मैकी का। सो मशीन से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, आपको स्टिचिंग आना चाहिए। सो आप कोई भी मशीन पे आप स्टिचिंग को सेट करके कर सकते हो। और यहाँ पे ये जो कमेंट है इन्होंने पूछा है कि सर आर्मोल में लूजिंग कितना देना रहता है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप कुछ भी चीज़ कटिंग करते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि कहाँ पे कितना लूजिंग ऐड करना है। तो नॉर्मली जो होता है, अगर आप ब्लाउज़ वगैरह बनाते हो जो डिज़ाइनर टाइप का होता है तो वहाँ पे मैं बॉडी मेज़रमेंट से 1 इंच लूजिंग देता हूँ। अगर आप फिटिंग कोई भी चीज़ बनाते हो तो आप बॉडी मेज़रमेंट से 1 इंच लूजिंग आप दे सकते हो आर्मोल पे। यहाँ पे मैं फिटिंग की बात कर रहा हूँ, अगर आपको लूज़ फिट में बनाना है तो आप ज़्यादा दे सकते हो। यहाँ पे ब्लाउज़ में और कुछ भी चीज़ अगर आप बनाते हो, गाउन वगैरह बनाते हो, अगर आप फिटिंग में बनाते हो तो आपको 1 इंच का लूजिंग देना है। और यहाँ पे इनका जो क्वेश्चन है ये पूछते हैं अगर हम हिप शेप ना देना चाहिए तो यहाँ पे मैंने एक लहंगे का कली कटिंग बताया था, उनके ऊपर ये कमेंट आया है अगर हम हिप्स का शेप ना देते हैं तो इसका कली में क्या डिफरेंस आने वाला है। सो यहाँ पे क्या होता है, लहंगे में आप 16 कली का बनाते हो या फिर 10 कली का बनाते हो, 12 कली का बनाते हो, तो यहाँ पे एक जो पैटर्न निकलता है उसके थ्रू हम सारे कली को कटिंग करते हैं। तो ये आपको बहुत ही मतलब डिटेल्स में देखना पड़ेगा। अगर आप एक कली में थोड़ा सा भी लूजिंग छोड़ते हो तो अगर आप 12 कली करते हो ना तो उसमें 4 इंच लूज हो जाता है, तो आपको पता भी नहीं चलता है। तो यहाँ पे आपको हिप का शेप देना है और हर कली का मेजरमेंट करके आपको इसका पैटर्न कटिंग करके फिर आपको करना है, जैसे मैंने आपको बताया है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। और यहाँ पे इसके नीचे दूसरा एक और कमेंट है, you are very hard working brother, thank you so much. और यहाँ पे ये जो कमेंट है यहाँ पे आप देख सकते हो, ये नेट के फैब्रिक पे बना सकते हैं। इनका कहना ये है, जो मैंने काउल वाले एक स्लीव्स बनाया था, यहाँ पे ये पूछ रहे कि यहाँ पे नेट के फैब्रिक पे ये बना सकते हैं क्या। तो नेट के फैब्रिक पे भी आप बना सकते हो। जो लुक आपको काउल वाला आना चाहिए वो शायद नहीं आएगा, थोड़ा फुला हुआ रहेगा। वो डिपेंड करता है आपका नेट किस तरीके का है, आपका नेट जो है सॉफ्ट है या फिर हार्ड है, वहाँ पे ये डिपेंड करता है। तो यहाँ पे अगर आपको बनाना है तो आप बना सकते हो इजीली। सर ब्लाउज़ में बोन पट्टी कैसे यूज़ करते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट और एक कमेंट आया था। तो बोन पट्टी कैसे यूज़ करते हैं इसके ऊपर भी मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है कि बोन पट्टी किस तरीके से यूज़ किया जाता है, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिए, वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि बोन पट्टी क्या होता है, किस तरीके से हम यूज़ करते हैं, तो वो वीडियो ज़रूर आप देखना।
और यहाँ पे ये जो कमेंट है इन्होंने किया है, सर टेबल लेंथ के बारे में बताइए, अगर टेलरिंग टेबल बनवाना है तो कितना फीट का बनवाना होगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे ये डिपेंड नहीं करता है कि टेलरिंग के लिए कितना लंबा कितना चौड़ा टेबल चाहिए। यहाँ पे आपको देखना है कि आप किस तरीके का काम करते हो। अगर आप छोटा मोटा ऐसे ब्लाउज़ वगैरह सिर्फ बनाते हो, आपका काम सिर्फ ब्लाउज़ और छोटा ऐसे कुछ है, तो आप छोटा टेबल पे भी काम कर सकते हो। और मेरा जो टेबल है ये बहुत ही ज़्यादा लंबा है, ये करीबन 7 फीट का लंबा है और चौड़ा जो है 3 साढ़े 3 फीट का है। और हाइट भी जो है हम अपने हाइट के अकॉर्डिंग ये जो टेबल है उसका हम सेट किया है। और यहाँ पे मैंने इसलिए लंबा बनवाया है क्योंकि मेरे पास ज़्यादातर गाउन होता है। यहाँ पे मुझे कटिंग करने के लिए लंबा टेबल चाहिए कि मेरा एक जो कली है, अगर हम शोल्डर से पूरा नीचे तक कली लेते हैं तो यहाँ पे हमको ये छोटा पड़ता है, तो इसलिए मैंने ये जो टेबल है लंबा बनवाया है। तो अगर आपका काम इस तरीके का है तो आप लंबा बना सकते हो जितना आपका कोई भी पीसेस का लेंथ होता है। जैसे कि हर सिचुएशन में आपका जो है लेंथ कम ज़्यादा होता है। जैसे मैं जो काम करता हूँ, मेरा हर पीस में 56, 58 तक लंबाई होता है, किसी किसी में 60 भी हो जाता है। यहाँ पे इसलिए मुझे 60 इंच का लेंथ का टेबल चाहिए था, तो मैंने एक्स्ट्रा और बनवाया, तो मैंने 7 फीट का बनवा लिया। सो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हो। और यहाँ पे ये जो कमेंट इन्होंने किया है ये भी काउल स्लीव्स के ऊपर ही किया है। सो यहाँ पे ये पूछते हैं कि ये जो काउल स्लीव्स है इसका एल्बो तक अगर हमको लेंथ करना है तो इसका फैब्रिक का लेंथ कितना ले। तो ये जो स्लीव्स मैंने आपको बताया है ये एल्बो स्लीव्स के लिए ही है। तो अगर आप एल्बो लेंथ करना चाहते हो तो आप एल्बो लेंथ के लिए जो मैंने इस पे बताया है वो आप फॉलो कर सकते हो। और इसी वीडियो पे मैंने ऐसे भी कमेंट्स पढ़ा था जहाँ पे आप लोग पूछ रहे थे कि इसका अगर लेंथ हमको फुल स्लीव्स का रखना हो तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको एल्बो तक बताया है यहाँ तक, तो इसके काउल जो है यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। उसके बाद अगर आपको फुल स्लीव्स करना है तो यहाँ से लेके इसका जो लेंथ है वो आप ऐड कर देंगे तो आपका फुल स्लीव्स जो है बहुत ही ईजिली बन जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ भी और टेक्निक का यूज़ नहीं करना है। एल्बो स्लीव्स के बाद आपका जो फुल स्लीव्स का लेंथ है वो आप ले सकते हो जो मैंने बताया है उसके बाद, तो आपका फुल स्लीव्स जो है बन जाएगा। I hope आपको इसका आंसर जो है मिल गया है। और ये जो कमेंट है ये भी ये स्लीव्स के ऊपर ही है। यहाँ पे ऐसे बहुत सारे लोगों का कमेंट मैंने पढ़ा था, इनका ये जो कहना है ये पूछ रहे थे कि मैंने जो इतना सारी चीज़ें बताया है इसमें कुछ ना कुछ हमने मिस्टेक की है। अगर आपको यहाँ पे कुछ भी मिस्टेक लगता है तो आप मुझे बता सकते हो। मैं ऐसे ही आपको हवे पे नहीं सिखाता, मैं पहले खुद बनाता हूँ, मेरे क्लाइंट्स के लिए बनाता हूँ। कुछ भी होता है तो उसको मैं इम्प्रूव करता हूँ, तब जाके मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। और हो सकता है कुछ ऐसे वीडियो को बनाने के टाइम पे कुछ मिस्टेक हो भी गया हो तो इतना मेजर इशू नहीं होता होगा। मैं जो भी बनाता हूँ मैं पहले प्रैक्टिकल करता हूँ फिर आपको बताता हूँ। ऐसे नहीं कि कहीं से भी देखा और हवे पे ऐसे आप लोगों को सिखा दिया, जो कि बहुत से लोग करते हैं। मैं प्रैक्टिकल करता हूँ यहाँ पे, मैं प्रैक्टिकल करने के बाद तब जाके आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, तभी मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ आपको बता सकता हूँ।
और आप जो भी कमेंट कर रहे हो ऐसे बहुत सारे और भी लोग करते हैं और ऐसे माइंड सोच रखते हैं। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं कुछ आप लोगों को गलत बता रहा हूँ तो आप मेरा और भी वीडियोस देख सकते हो। अगर आपको लगता है कि मैं गलत बता रहा हूँ तो आप मेरा वीडियो मत देखिए प्लीज़, thank you. और यहाँ पे ये जो कमेंट है, thank you भाई, कब से सर्च कर रही थी आज मिले आप। सो इसीलिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो और बाद में आपको कोई चीज़ का ज़रूरत पड़ता है और फिर आपको मेरा चैनल ना मिले तो आपको बहुत कुछ सर्च करना पड़ेगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आप इस चैनल पर आ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहता है। जो भी मैंने वीडियोस बनाए हैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा और जो भी वीडियो आएगा वो भी आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल और हेल्पफुल होगा, जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा, कुछ ना कुछ नॉलेज आप लोगों को मिलते रहेगा। सो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और यहाँ पे ये जो कमेंट मैं पढ़ पा रहा हूँ जो आप बताना चाह रहे हो, सो ये कटिंग जो है आपको समझ में आया है और आप ये बोलना चाहते हो कि मेरा जो चैनल है वो आपको पहले क्यों नहीं मालूम पड़ा, अभी आपको पता चला। So thank you so much, आपको मेरे चैनल पे welcome है। आप मेरे चैनल पे आए, आपको मेरा वीडियोस पसंद आया तो आप मेरा और भी बहुत सारा वीडियोस देखिए, आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलेगा। और आप लोगों के साथ और एक चीज़ शेयर करनी थी, जो मैंने एक नया चैनल ओपन किया है जिसका नाम है fashion maker extra. उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। उस चैनल पे भी मैं ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस बनाऊंगा जो बिगनर के लिए होगा और जो एकदम डिटेल्स में होगा, जिसका लेंथ और ज़्यादा होगा, और जो Q&A video है या फिर जो मैं मेन चैनल पे नहीं डालना चाहता हूँ वो सारे वीडियोस मैं इस चैनल पे, मेरा जो सेकेंडरी चैनल होगा उस पर मैं डालूंगा। सो मेक श्योर आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उस चैनल का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि उस चैनल पर ऐसे बहुत सारा कॉन्टेंट आने वाला है जो इस चैनल पर नहीं आएगा, वो सारे कॉन्टेंट जो है मैं उस चैनल पर डालने वाला हूँ। सो प्लीज़ आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। सो गाइस, आज की इस वीडियो पे मैंने इतना ही कमेंट्स को पिक किया था जिसका मैंने आप लोगों को आंसर किया है। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको आपका आंसर जो है मिल गया होगा। और अगर आपके मन में और भी कुछ ऐसे क्वेश्चन हो तो आप मुझे कर सकते हो, जो नेक्स्ट वीडियो पे मैं आप लोगों को आंसर देने की कोशिश करूंगा। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम का आईडी आपको यहाँ पे दिख रहा है, या फिर वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में भी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हो। और आप मेरा नया चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, fashion maker extra. आप उस चैनल को सर्च करके भी सब्सक्राइब कर सकते हो, या फिर वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से भी जाके सब्सक्राइब कर लेना। और जल्दी से जल्दी उस पर 1000 सब्सक्राइबर पूरा कर देना, ताकि मैं जल्द से जल्द आप लोगों के लिए उस चैनल पे बहुत सारा कंटेंट लेके आ पाऊँ। सो गाइज, आज की इस वीडियो पे इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.